So hi everyone, मेरा नाम है Ishika. Welcome back to the another video. आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, काफ़ी ज़्यादा you know most discussed topic होता है, यही वाला डिमांडिंग टॉपिक होता है जिसमें बच्चे कहते हैं कि हमें बीएड के एग्ज़ाम्स के लिए किस तरीके से नोट्स प्रिपेयर करने हैं। मैम मुझे ये नोट्स प्रिपेयर कैसे करने हैं मुझे ये नहीं पता, that's why I am here और यही मैं देखना चाहता हूँ कि मैं नोट्स बनाऊँगा कैसे। हाँ तो देखिए, चलिए आज की वीडियो हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं, राइट। अब जो बीएड एग्ज़ाम है जो कि 2024 का है, राइट, 2024 का जो हम बीएड एग्ज़ाम देने वाले हैं, मुझे कैसे देने हैं, ठीक है। तो ये स्टार्ट करने से पहले ना मुझे ये जानना बहुत ज़रूरी है कि B.Ed 1st year अगर मैं बात कर रही हूँ, for the B.Ed 1st year and for the B.Ed 2nd year, right, यहाँ पे हमारे पास 2 साल हैं, फर्स्ट एंड सेकेंड ईयर। यहाँ 5 क्या होते हैं हमारे पास सब्जेक्ट्स हो जाते हैं। B.Ed 1st year में हमारे पास 5 सब्जेक्ट्स हो जाते हैं और इसी तरीके से B-, B.Ed 2nd year में किसी, अ, यूनिवर्सिटी में क्या होते हैं, 6 सब्जेक्ट्स होते हैं, ठीक है, 6 सब्जेक्ट्स हो जाते हैं। कुछ कुछ फाइल्स वगैरह भी तुम्हें प्रिपेयर करनी होती है। अब देखो ये बहुत हॉट टॉपिक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि हमें ना प्रिपरेशन कैसे करनी है, हमें नोट्स किस तरीके से बनाने हैं कि हमारा जो एग्ज़ाम है वो हम बहुत अच्छे तरीके से क्लियर कर लें। देखो ध्यान से देखो, जो हमारा बीएड होता है ना, जो हमारा B.Ed 1st year के 5 सब्जेक्ट्स होंगे या फिर B.Ed 2nd year के 7 सब्जेक्ट्स होंगे, वो पूरे साल के लिए होते हैं हमारे पास, हाँ ना, वो पूरे साल के लिए हमारे पास 7 सब्जेक्ट्स इस तरीके से बैठते हैं। मगर हम उसको किस तरीके कब करते हैं, हम उसको बिल्कुल लास्ट मोमेंट पर करते हैं। और आप ये भी सारे लास्ट मोमेंट पे ही वीडियोस देख रहे होंगे, राइट। तो ये हम करते हैं लास्ट मोमेंट पे। अब आखिरी समय में अगर मैं क्या कर रही हूँ, बीएड की पढ़ाई कर रही हूँ और मुझे नोट्स बनाने हैं, तो मैं कैसे बना सकती हूँ। बिल्कुल बहुत बढ़िया वीडियो जाने वाली है, इसके अंदर सारी की चीज़ें, सारी की चा-, सारी चीज़ें आप क्या कर लोगे, समझ जाओगे कि मुझे किस तरीके से बीएड के नोट्स प्रिपेयर कर लेने हैं और कहाँ पे मैं गलती कर रही हूँ, कहाँ मैं अपना टाइम ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम कर रही हूँ, राइट। तो चलिए, अगर अब मैं बात करती हूँ बीएड के नोट्स बनाने की, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमारे पास कोई भी बुक होती है या फिर हमारे पास 10 ईयर बुक होती है, राइट। टेन ईयर, 10 ईयर्स क्या होते हैं, क्वेश्चन पेपर होते हैं हमारे पास, क्वेश्चन पेपर्स। ये दो चीज़ें होती हैं बच्चों के पास, किसी के पास बुक होगी तो किसी के पास 10 ईयर क्वेश्चन पेपर होंगे या किसी के पास दोनों ही होंगे। अब अगर आप ध्यान देंगे, अगर आप लास्ट मोमेंट पे पढ़ रहे हो, मेरा मानना यही है, अगर आप लास्ट मोमेंट पे पढ़ रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए, 10 ईयर क्वेश्चन पेपर उठाना चाहिए और ये एनालाइज करना चाहिए, ये देखना चाहिए कि कौन सा क्वेश्चन जो है जो मैक्सिमम टाइम रिपीट हुआ है, कौन सा ऐसा क्वेश्चन है, which question repeated maximum time, which question repeated maximum time. अब देखो ध्यान देना बिल्कुल ध्यान से। अ, देखो दस साल के जो क्वेश्चन पेपर होंगे ना, दस साल के जो पिछले दस सालों से आ रहे हैं, उसको ध्यान से एनालाइज करो। देखो ध्यान से कौन सा ऐसा क्वेश्चन है जो मैंने बार बार देखा है, उसको नोट डाउन कर लो, उसको नोट डाउन कर लो। जब उसको नोट डाउन करोगे, अब वो पर्टिकुलर टॉपिक्स उठाओ, वो पर्टिकुलर टॉपिक्स उठाओ और उसकी कॉन्सेप्चुअल लर्निंग करो। कॉन्सेप्चुअल लर्निंग यानी कि ना कि तुम्हें रट्टाफिकेशन करना है, ना ही उसकी रोट लर्निंग करनी है, तुम्हें उसे समझ के, क्योंकि तुम्हारा सीटेट आने वाला है नेक्स्ट, तुम्हारा सीटेट होगा, राइट, टेट के एग्जाम देंगे, तो उसके लिए हमें कॉन्सेप्ट लर्निंग भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये हम बात कर रहे हैं सिर्फ लास्ट मोमेंट वालों के लिए, जो लास्ट मोमेंट पे पढ़ रहे हैं वो सारी बुक नहीं कर सकते, सारी यूनिट्स नहीं कर सकते, ठीक है। हम या तो क्या करेंगे, हर एक पेपर को ध्यान से एनालाइज करेंगे, उसमें ध्यान से देखेंगे और फिर उसमें देखेंगे कौन सा क्वेश्चन जो है वो मैक्सिमम टाइम रिपीट हुआ हुआ है, और वो क्वेश्चन को जो है सारे क्वेश्चंस को वो हम क्या कर देंगे, वो सारे टॉपिक्स को मैं एक जगह पे नोट डाउन कर लूँगी। जब मैं उन सब चीज़ों को नोट डाउन कर लूँगी, फिर उसके बाद उसकी कॉन्सेप्चुअल लर्निंग करना स्टार्ट करूँगी, राइट। अब कॉन्सेप्चुअल लर्निंग किस तरीके से होंगी, अब हम बनाएंगे नोट्स। नोट्स किसके, टॉपिक्स के, जो टॉपिक्स हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हमें लगे हैं, राइट, ठीक है जी। अब यहीं पे ही हमारे पास कुछ नोट्स हम बनाएंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के, राइट। फिर उसके बाद वो नोट्स बनाने कैसे हैं ये भी हम सीखने वाले हैं, राइट, ध्यान से देखिएगा। और काफ़ी सारी मेरी ऐसी वीडियोस हैं, काफ़ी सारी मैंने ऐसी वीडियोस बनाई हैं, आप जाके देख सकते हैं, जो कि जिसमें आपको नोट्स इजीली मिल जाएंगे, नोट्स इजीली मिल जाएंगे, बायलिंगुअल है वो, राइट। बायलिंगुअल यानी कि हिंदी में भी दे रखा है उसमें और इंग्लिश में भी दे रखा है। आप काफ़ी सारी वीडियोस चेकआउट कर सकते हो, जो कि मैं अभी आपको दिखाऊंगी भी, और आप इजीली पहचान जाएंगे कि हाँ मुझे इसी तरीके से नोट्स बनाने हैं। अब देखते हैं नोट्स बनाते किस तरीके से हैं। अगर मुझे नोट्स बनाने हैं तो मैं बनाऊंगा कैसे सबसे पहले। अब आपने कोई भी एक यूनिट उठा ली, let's suppose कि आप अभी लास्ट मोमेंट पे नहीं पढ़ रहे हैं, आपने टेन ईयर नहीं उठाई है, आपने बुक उठाई है जिसमें से पहला यूनिट उठाया है, उसमें आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिखे या मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको टॉपिक दिखे हैं, तो आप उसे किस तरीके से बनाएंगे। Let's suppose कि मैंने पेडागॉजी ऑफ सोशल साइंस ले लिया है, कोई भी हम टॉपिक ले सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे कि मैंने ऑटिज्म के ऊपर ले लिया है, जो कि किसका पार्ट है, ये एक पर्टिकुलर यूनिट है तुम्हारी किस Subject की, क्रिएशन ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन, जो कि सेकंड ईयर का क्या है हमारा Subject है। ऑटिज्म का मैंने ले लिया। अब ये रहा मेरा ऑटिज्म का, ध्यान से देखिएगा किस तरीके से मैं बनाती हूँ अपने नोट्स, बिल्कुल ध्यान से देखना। और इतने इंपॉर्टेंट और इतने इफेक्टिव नोट्स रहेंगे ना कि तुम लोग लास्ट तक बिल्कुल तारीफ करोगे कि येस मैम इस तरीके से हमने लर्न किया था और बहुत अच्छे तरीके से हमें लर्निंग भी हुई है। चलिए तो देखिए किस तरीके से मैं ऑटिज्म के नोट्स बनाऊंगी। सबसे पहले मैं लिखूंगी ऑटिज्म, जो कि मैं पढ़ने जा रही हूँ, राइट।
आप हिंदी में हैं तो आप हिंदी में भी ज़रूर यहाँ पे लिखेंगे ऑटिज्म के बारे में। इसी के बाद मैं यहाँ पे आ जाऊंगी जो कि है उसके सिम्टम्स, राइट। मैं इसके सिम्टम्स लिखूंगी। सिम्टम्स किस तरीके से लिख सकती हूँ मैं, जितने पॉइंट्स हैं मैं सारे यहाँ पे लिखूंगी। देखो हमारी कॉन्सेप्चुअल लर्निंग है, मेरी बात ध्यान से सुनना। सोलह नंबर का you know तुम्हारे पास क्वेश्चन आएगा, तुम ये नहीं करोगे कि तुम पूरा का पूरा रट्टा मार के उसको लर्न करके चले जाओगे, ऐसा नहीं है। हम क्या करते हैं, हम कॉन्सेप्चुअल लर्निंग करते हैं। मैंने सिम्टम्स पढ़ लिए ऑटिज्म के, क्या सिम्टम्स होंगे, रिपीटेटिव बिहेवियर होगा, राइट, रिपीटेटिव बिहेवियर होगा, हाइपर एक्टिव होगा बच्चा। मैंने इस तरीके से प्रिपेयर करी हूँ, ये नहीं मैं पूरा लिख रही हूँ। इम्पल्सिव नेचर, रिपीटेटिव बिहेवियर, बच्चे की you know learning capacity बहुत कम होगी, आईक्यू कम होगा, राइट, आईक्यू लो होगा, और साथ साथ मतलब इस तरीके से हम क्या करेंगे, नोट्स बनाएंगे। इसी के तरीके से आगे बढ़ूंगी मैं। यहाँ पे लिखूंगी मैं कॉजेज, क्या उसके कारण होते हैं। ये तो लक्षण आ गए, यहाँ पे हमने लक्षण लिख दिए। आप हिंदी में तो आप हिंदी में लिखेंगे। इसी तरीके मैं कॉजेज के क्या लिखूंगी, पॉइंट्स लिख दूंगी। क्या क्या कॉजेज हो सकते हैं, जेनेटिक, एनवायरनमेंट, इसी तरीके से और पॉइंट्स हो सकते हैं, राइट, जैसे ट्रॉमा, स्ट्रेस। तो ये मेरे नोट्स बन रहे हैं और इतने बढ़िया नोट्स बन रहे हैं कि लास्ट मोमेंट पे, कल ही मेरा पेपर है, तो जब मैं पेपर ये ये स्लाइड्स खोलूंगी ना, जब मैं ये you know sheets खोलूंगी, देखूंगी, तो मैं जब एक एक लाइन भी पढ़ूंगी ना, मुझे इतने ईजिली याद हो जाएंगे, इतने बढ़िया तरीके से कि इसके बाद मुझे कहीं और पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कॉजेज हो गए, सिम्टम्स हो गए, फिर उसके बाद क्या पढ़ेंगे, क्या क्या टाइप्स होते हैं ऑटिज्म के, कौन कौन से टाइप्स ऑफ ऑटिज्म हमने पढ़े हैं, ये सारे। तो इस तरीके से हमारे जो है वो नोट्स प्रिपेयर हो जाएंगे जब भी हम किसकी बात करते हैं, लास्ट मोमेंट पर पढ़ाई कर रहे हैं या फिर हम अपना अच्छे से you know एक एक यूनिट को लेके चल रहे हैं, तो हम ऐसे बनाएंगे। कभी भी नोट्स हम इस तरीके से नहीं कि हमने रिपीटेटिव बिहेवियर लिखा उसके बाद हम उसका बिल्कुल पैराग्राफ, बड़ा बड़ा पैराग्राफ लिख रहे हैं, राइट। हमेशा कैसे बनाते हैं आपके you know notes. अब जैसे रिपीटेटिव बिहेवियर है या कुछ भी, इसी के अंदर मुझे कुछ और अच्छी चीज़ लगी है, जेनेटिक के अंदर मुझे और चीज़ अच्छी लगी है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगी जेनेटिक्स। जेनेटिक्स के अंदर मैं तीन जो भी मुझे तीन चार मेन मेन वर्ड, वो मेन वर्ड जो कि मैं पेपर में लिख के आऊंगी और बिल्कुल मार्क्स मिल जाएंगे, वो लिखूंगी मैं यहाँ पे। जेनेटिक्स के अंदर क्या होगा हमारा, डीएनए या फिर हेरिडिटी, आप हिंदी में है तो आप हिंदी में लिखेंगे, या फिर आप कहेंगे क्रोमोसोम्स, कुछ भी जो भी आपको लग रहा है मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जो कि मुझे पेपर में लिख के आने चाहिए, वो आप लिखेंगे। जेनेटिक्स के अंदर मैंने लिख दिया। इसी के बाद मुझे लग रहा है कि ट्रॉमा और स्ट्रेस के लिए मुझे लिखना चाहिए, तो मैं ट्रॉमा के लिए लिखना स्टार्ट करूंगी। इसके कुछ वर्ड्स मुझे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं और ये मुझे पेपर में ज़रूर लिखने हैं। इस तरीके से मैं बनाऊंगी अपने नोट्स, यानी कि मैं इस तरीके से नोट्स बनाती हूँ जिसमें आपको हेडिंग से याद रहता है। आप जब एक बार हेडिंग देख लेंगे तो आपके सारे कॉन्सेप्ट्स दिमाग में you know बिल्कुल भर के निकलेंगे, बिल्कुल फूलों की तरह खिलेंगे। कैसे कि हमें हेडिंग पढ़ ली, ये ये चीज़ें हमने इसके अंदर पढ़ी थी और मैं इस तरीके से पेपर में लिख के आऊँगा। कभी भी हम रोट लर्निंग पे ध्यान नहीं देते हैं, किसमें, रोट लर्निंग पे हम ध्यान नहीं देते हैं जब भी हम बीएड की बात करते हैं या फिर इस तरीके से हम कोई प्रोफेशनल कोर्स कर रहे होते हैं, राइट। तो हम यहाँ पे कॉन्सेप्चुअल लर्निंग करते हैं, हम कॉन्सेप्ट्स पढ़ते हैं और उसी तरीके से हम पेपर में बना के आते हैं। तो मैं आपको एक बार अपने नोट्स भी दिखाना पसंद करूँगी, आप एक सेकेंड रुकिएगा, ध्यान दीजिएगा। देखिए बिल्कुल इस तरीके से हमारे नोट्स प्रिपेयर होते हैं, बिल्कुल ध्यान से देखिए। हमने कम्युनिकेशन चैलेंजेस, वही ऑटिज्म के बारे में जो मैं आपको बता रही थी, कम्युनिकेशन चैलेंजेस के इस तरीके से हमने नोट्स प्रिपेयर किए हैं। उसके बाद रिपीटेटिव बिहेवियर जो कि मैंने अभी लिखा है, उसका क्या होता है, कारण होता है, कॉज होता है। इस तरीके से हमने मतलब सारी चीज़ें पॉइंट्स में याद की, सारी चीज़ें हम पॉइंट्स में याद करते हैं। अब देखिए सेंसरी सेंसिटिविटी, सारी चीज़ें ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल इसी तरीके से हमारे नोट्स प्रिपेयर होते हैं और इसी तरीके से जो है हम वो लर्न करते हैं। तो आप you know मेरा कोड भी यूज़ कर सकते हैं, आप मेरा कोड भी इस्तेमाल कर सकते हैं किस चीज़ के लिए, अगर आप एनरोल कराना चाहते हैं हमारे कोर्स के लिए तो आप हमारा कोड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ साथ मैं आपको अपना कोड बता देती हूँ, which is Yashi fifty, right. आप मेरा कोड इस्तेमाल कर सकते हो which is Yashi fifty for fifty percent discount, right. For fifty percent discount आपको मिल जाएगा। आप हमारा कोड, मेरा कोड यूज़ कर सकते हो which is Yashi fifty, आपको पचास परसेंट डिस्काउंट ईजीली मिल जाएगा। तो I hope आपको वीडियो बहुत बढ़िया लगी होगी, काफ़ी चीज़ें आपने सीखी हैं, किस तरीके से नोट्स प्रिपेयर करने हैं, साथ साथ आपको you know book से किस तरीके से पढ़ना है। अगर आप बुक से पढ़ रहे हैं तो यूनिट वाइज उठाइए और यूनिट वाइज इसी तरीके से नोट्स बनाइए। अगर आप बात कर रहे हो टेन ईयर की, लास्ट मोमेंट पर पढ़ रहे हो तो सारे क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करो अच्छे से, सारे क्वेश्चन जो भी रिपीटेड टाइम आए हैं, बार बार दिखे हैं आपको क्वेश्चन पेपर में, सारे लिखो, उसकी कॉन्सेप्ट लर्निंग करो और उसी तरीके से अपने नोट्स बनाओ जिस तरीके से मैंने आपको दिखाए हैं ऐसे। भाई ये होता है आपका माइंड मैपिंग, माइंड मैपिंग होता है ये आपका माइंड मैपिंग। ये क्या किया मैम आपने, ये क्या बनाया है, ये नोट्स बनाए हैं, माइंड मैपिंग की है, ये एक माइंड मैपिंग है। ऑटिज्म, ठीक है, ऑटिज्म के सिम्टम्स, ठीक है मेरे पास ये रहे, ऑटिज्म के कॉज, ठीक है मेरे पास ये रहे, ऑटिज्म के टाइप ये रहे मेरे पास। इस तरीके से हम मैपिंग करते हैं, राइट। इसी तरीके से हम एनईपी करते हैं तो एनईपी में क्या क्या इंप्लीमेंटेशन हुए हैं, क्या क्या you know causes थे, क्या क्या हर्डल्स आई थी, ये सारी चीज़ें जो है हम इस तरीके से माइंड मैपिंग कर सकते हैं। मतलब कुछ नहीं लिखना, इतना सारा नहीं लिखना हमें, हम पेपर में इतना सारा लिख के आएंगे, ना कि हमें यहाँ पे रट्टा लगाना है या फिर यहाँ पे चीज़ें लिखनी है। यहाँ पे हम सिर्फ क्या लिखेंगे, मेन मेन चीज़ें, main main important important word जो कि मैं पेपर में लिखूंगी और मुझे अच्छे से मार्क्स मिल जाएंगे। और आपको हेडिंग, पेपर को लिखने का तरीका भी मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से समझाया हुआ है कि आपको सिर्फ हेडिंग लिखनी है बड़ी बड़ी, जिससे आपको क्या होगा, हेडिंग बड़ी बड़ी और उसके नीचे उसके कंटेंट लिखना है, उससे एक रिप्रेजेंटेशन अच्छा होगा, आप खुद किस तरीके से लिख रहे हैं, जो एग्जामिनर चेक कर रहा होगा उसका वो भी जब देखेगा तो वो बताएगा कि you know कितनी अच्छी तरीके से आपने पेपर लिखा है, आपका रिप्रेजेंटेशन कितना अच्छा है। तो I hope आपको हमारी वीडियो जो है वो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आई होगी, मुझे लग रहा है आपको बहुत अच्छे से समझ आई है। और इसी तरीके से ऐसी वीडियोस जो है मैं लेके आती रहूँगी। कोई भी डाउट हो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, कोई और वीडियो आपको you know required हो तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं। तब तक के लिए बाय बाय एंड मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।